नमस्कार दोस्तों, किसान आंदोलन के बीच भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ा झटका लगा है। मोदी सरकार द्वारा लाए गए तीनों कृषि कानून का विरोध करते हुए भारतीय जनता पार्टी के 11 बड़े नेताओं ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। इनके इस्तीफे से राजनीतिक पारा चढ़ गया है। आपको बता दें, लगातार डेढ़ महीने से दिल्ली के बॉर्डरों पर किसान कृषि कानून को वापस लेने के लिए लगातार आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन अब इस कृषि कानून के समर्थन में भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी फूट पड़ती हुई दिखाई दे रही है। अब इस कानून का विरोध करते हुए भारतीय जनता पार्टी के नेता भी एक एक कर पार्टी को छोड़ रहे हैं। अब भारतीय जनता पार्टी के 10 बड़े नेताओं ने एक साथ पार्टी से इस्तीफा दिया है। जी हाँ दोस्तों, पूरे खबर के बारे में आपको विस्तार से जानकारी देंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप भी किसानों के समर्थन में डट कर खड़े हैं तो इस वीडियो को शेयर जरूर करें। और साथ ही आपको क्या लगता है, क्या मोदी सरकार द्वारा बनाए गए तीनों संशोधित कृषि कानून को मोदी सरकार को वापस ले लेना चाहिए, जैसा कि लगातार डेढ़ महीने से किसान आंदोलन कर इसी बात की मांग कर रहे हैं, या फिर नहीं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, लगातार किसान डेढ़ महीने से आंदोलन कर तीनों कृषि कानून को वापस लेने की मांग कर रहे हैं, लेकिन सरकार अपनी बात पर अड़ी हुई है कि वो कृषि कानून वापस नहीं लेगी। सरकार का कहना है कि इस कानून में जो भी कमियां हैं, किसान सरकार मिलकर इसमें संशोधन कर सकते हैं, लेकिन इस कानून को वापस नहीं लेंगे। लेकिन अब इस कृषि कानून का भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने भी विरोध करना शुरू कर दिया है। पहले भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी पार्टी शिरोमणि अकाली दल ने पार्टी का साथ छोड़ा, उसके बाद राजस्थान से सांसद हनुमान बेनीवाल ने भी एनडीए का साथ छोड़ा। अब भारतीय जनता पार्टी के 10 बड़े नेताओं ने एक साथ पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और ये सभी नेता शिरोमणि अकाली दल में शामिल हो गए हैं।
ਤਕਰੀਬਨ 10 ਮੇਨ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਅੱਜ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਫਤੇ 10 ਦਿਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਅਸੀਂ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਸਾਰੀ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ।
पंजाब में भारतीय जनता पार्टी को उस समय झटका लगा है जब पार्टी के 10 वरिष्ठ नेता शिरोमणि अकाली दल में शामिल हो गए हैं। शिरोमणि अकाली दल में शामिल हुए सभी नेताओं ने चेतावनी दी है कि मोदी सरकार को एक कानून वापिस ही लेना होगा। शामिल होते हुए नेताओं ने कहा कि उन्होंने पहले ही भारतीय जनता पार्टी को चेतावनी दी थी कि वे किसान विरोधी कृषि कानून वापस लें, लेकिन ऐसा करने के बजाय पार्टी ने उल्टा उन कानूनों का समर्थन करने के लिए उन्हें कहा गया। सभी 10 नेताओं ने भारतीय जनता पार्टी को झटका देते हुए शिरोमणि अकाली दल का दामन थाम लिया है। शिरोमणि अकाली दल में शामिल होने वाले नेताओं में बलविंदर सिंह, जो कि किसान मोर्चा के पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष रह चुके हैं, सुखदेव सिंह फरमाही भाजपा के पूर्व मानसा जिला अध्यक्ष रह चुके हैं, बलकार सिंह सहोता, जगतार सिंह तारी।
एससी मोर्चा के पूर्व जिला उपाध्यक्ष रहे हैं। सुरजीत कौर महिला मोर्चा और मानसा ज़िले की पूर्व अध्यक्ष रह चुकी हैं। राजेंद्र कुमार राज़ी, बलजीत सिंह चहल, बहादुर खान, रविंद्र कुमार शर्मा और बघेल सिंह, जो कि भारतीय जनता पार्टी के बीसी मोर्चा के सदस्य थे, ये सभी भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ते हुए शिरोमणि अकाली दल में शामिल हो गए हैं। पार्टी बदलने वाले नेताओं ने कहा है कि केंद्र सरकार द्वारा लाए गए तीनों कृषि कानून के विरोध में उन्होंने यह निर्णय लिया है। इन सभी को शामिल करवाते हुए अकाली दल के नेताओं ने कहा कि 10 भारतीय जनता पार्टी नेता बड़ी संख्या में अपने समर्थकों के साथ शिरोमणि अकाली दल में शामिल हुए हैं। साथ ही उन्होंने शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष को आश्वासन दिया है कि उनके और समर्थक जल्द ही अकाली दल में शामिल होंगे। भारतीय जनता पार्टी छोड़कर शिरोमणि अकाली दल में शामिल होने वाले 10 नेताओं में से बलविंदर सिंह और सुखदेव सिंह फरमाही ने कहा है कि हमने राज्य की भाजपा इकाई को चेतावनी दी थी कि अगर वह अपने किसान विरोधी कदम को वापस नहीं लेते हैं तो गाँव में उनके एक कार्यकर्ता भी नहीं बचेंगे। उनका कहना है कि जब पार्टी ने हमारी सलाह को मानने से इनकार कर दिया और इसके बजाय हमसे उल्टा ही इन कृषि कानूनों का बचाव करने के लिए कहा तो हमने अपनी अंतरात्मा की आवाज़ सुनते हुए और पार्टी छोड़ने का फैसला लिया। सभी नेताओं ने कहा है कि हम किसान आंदोलन के साथ साथ शिरोमणि अकाली दल और सुखविंदर सिंह बादल को मज़बूत करेंगे। हालाँकि आपको बता दें, इससे पहले भी तीनों कृषि कानून का विरोध करते हुए और किसान आंदोलन का समर्थन करते हुए भारतीय जनता पार्टी के एक नेता ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया था और ये शिरोमणि अकाली दल का दामन थाम लिए थे। जहां आपको बता दें, किसानों के साथ एकजुटता दिखाते हुए पंजाब के फरीदकोट के भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष विजय छाबड़ा ने पार्टी छोड़ दी थी और अकाली दल में शामिल हो गए थे।
ਵਿਜੇ ਛਾਬੜਾ ਜੀ ਜੋ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਫਰੀਦਕੋਟ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੈ ਉਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜੁਆਇਨ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਨੇਕ ਇਨਸਾਨ।
जी आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी छोड़ अकाली दल में शामिल होने वाले छाबड़ा फरीदकोट नगर निगम में पार्षद भी हैं। जैसा कि आपको पता होगा, कुछ समय पहले शिरोमणि अकाली दल एनडीए से अलग हुई थी। ऐसे में अपने इस कदम से अकालियों ने भारतीय जनता पार्टी को ज़ोर का झटका दिया है। जिला अध्यक्ष के पार्टी छोड़ने से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी पर पंजाब में कितना दबाव है। अकाली दल नेता सुखबीर सिंह बादल की मौजूदगी में विजय छाबड़ा ने पार्टी ज्वाइन की थी। छाबड़ा ने कहा था कि पार्टी नेतृत्व ने उनकी बात नहीं सुनी, इसलिए उन्होंने भारतीय जनता पार्टी छोड़ देना ही ठीक समझा। अब भारतीय जनता पार्टी के 10 नेताओं ने कृषि कानून का विरोध करते हुए और किसानों का समर्थन करते हुए पार्टी से इस्तीफा दे दिया और ऐसे भी दसों नेता शिरोमणि अकाली दल में शामिल हो गए। हालाँकि शिरोमणि अकाली दल ने दावा किया है कि भाजपा के कई और नेता अकाली दल में शामिल होंगे, जो कि इन सभी दसों नेताओं के समर्थक बताए जा रहे हैं। हालांकि अकाली दल में शामिल होने वाले नेताओं का कहना है कि हमने भारतीय जनता पार्टी को चेतावनी दी थी कि अगर वो अपने किसान विरोधी कदम को वापस नहीं लेती है तो गांव में उनके एक कार्यकर्ता भी नहीं बचेंगे। हालांकि पार्टी ने उनकी सलाह को मानने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद इन सभी दस नेताओं ने पार्टी का साथ छोड़ दिया। वहीं आपको बता दें, पठानकोट से पूर्व Congress विधायक ने भी Congress का दामन छोड़ते हुए अकाली दल का दामन थाम लिया है। जी आपको बता दें, पठानकोट से पूर्व Congress विधायक श्री अशोक शर्मा ने Congress को झटका देते हुए अकाली दल में शामिल हो गए हैं। आपको बता दें, अशोक शर्मा पीटीडीसी के चेयरमैन के रूप में भी काम कर चुके हैं। अब वे पार्टी छोड़ते हुए अकाली दल में शामिल हो गए हैं। वहीं आपको बता दें, आज दसवें दौर की बातचीत होनी थी, जो कि काफी महत्वपूर्ण भी मानी जा रही थी, लेकिन ये महत्वपूर्ण बैठक भी आज रद्द हो गई। जहां आपको बता दें, नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का प्रदर्शन जारी है। किसान संगठनों और सरकार के बीच आज दसवें दौर की बातचीत होनी थी, लेकिन यह महत्वपूर्ण बैठक आज रद्द हो गई। अब यह बैठक 20 जनवरी को होनी है। हालांकि केंद्र सरकार की ओर से कहा गया है कि दोनों पक्ष जल्द से जल्द इस गतिरोध को सुलझाने के इच्छुक हैं, लेकिन अलग विचारधारा के लोगों की एंटी इसमें होने के कारण देरी हो रही है। हालांकि हर बैठक में किसानों ने सीधे सीधे सरकार से ही मांग किया है कि आप ये तीनों कृषि कानून रद्द करिए, लेकिन सरकार ने कहा है कि ये कृषि कानून वापस नहीं होंगे। इन कानून में जहां भी कुछ खामियां हैं वो आप हमें बताएं, हम इसमें संशोधन करेंगे। लेकिन किसान डटे हुए हैं कि इन तीनों कृषि कानून को सरकार वापस ले। हालांकि सरकार की ओर से दावा किया गया है कि नए कृषि कानून किसानों के लिए लाभकारी हैं। जब भी कोई अच्छा कदम उठाने का काम किया जाता है तो इस तरह की अड़चनों का सामना करना पड़ता है। मामले को सुलझाने में देरी इसलिए हो रही है क्योंकि किसान नेता अपने हिसाब से समाधान का हल करने में जुटे हुए हैं। आज जो बैठक होनी थी अब वो 20 जनवरी को होगी। कृषि मंत्रालय की ओर से एक बयान जारी करते हुए कहा गया है कि विज्ञान भवन में किसान संगठनों और सरकार के मंत्रियों के बीच बातचीत 19 जनवरी के बजाय 20 जनवरी को दोपहर दो बजे होगी। वहीं सुप्रीम कोर्ट द्वारा इस मामले को सुलझाने के मकसद से गठित समिति भी मंगलवार को अपनी पहली बैठक करने की तैयारी में है। कृषि सचिव संजय अग्रवाल ने 40 किसान संगठनों को एक पत्र में कहा कि प्रदर्शनकारी किसान संगठनों के साथ सरकार के मंत्रियों की वार्ता 19 जनवरी को होने वाली थी, जिसे अपरिहार्य कारणों से टाला गया है। हालांकि आपको बता दें, नौवें दौर की बैठक भी बेनतीजा रही थी, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि किस लिए बैठक टाली गई है। जी आपको बता दें, इधर कृषि राज्य मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने पीटीआई भाषा से बात करते हुए कहा कि जब किसान और सरकार के बीच सीधी बात होती है तो अलग बात होती है, लेकिन जब इसमें नेता शामिल हो जाते हैं तो अड़चनों का सामना करना पड़ता है। यदि किसानों से सीधी वार्ता होती है तो जल्दी समाधान होने की उम्मीद रहती है, क्योंकि अनेक विचारधाराओं के लोगों की आंदोलन में एंट्री हो गई है, जो अपने तरीके से समाधान चाहते हैं। उनका कहना है कि दोनों पक्ष यानी सरकार और किसान संगठन समाधान के इच्छुक हैं, लेकिन दोनों के विचारों में भिन्नता है, जिसकी वजह से इस मसले को सुलझाने में देरी हो रही है। हालांकि कहा गया है कि कोई न कोई समाधान जरूर निकाला जाएगा। हालांकि 26 जनवरी को किसानों की तरफ से ट्रैक्टर रैली को लेकर भी सुप्रीम कोर्ट ने कल सुनवाई की थी। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए दिल्ली पुलिस से कहा था कि इस मामले पर खुद दिल्ली पुलिस फैसला करे। किसानों की 26 जनवरी को होने वाली ट्रैक्टर रैली को रोकने या नहीं रोकने का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस पर छोड़ दिया है। हालांकि इस प्रस्तावित ट्रैक्टर रैली पर रोक लगाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा दायर याचिका पर सुप्रीम कोर्ट 20 जनवरी को सुनवाई करेगी। कोर्ट ने कहा है कि यह कानून व्यवस्था से जुड़ा मामला है, ऐसे में फैसला करने का पहला अधिकार पुलिस प्रशासन को है। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए कहा था कि राष्ट्रीय राजधानी में किसे प्रवेश की अनुमति दी जानी है और किसे नहीं दी जानी है, यह अधिकार पुलिस का है। पुलिस इसे किसी भी तरह से हैंडल कर सकती है। पुलिस को निर्णय लेना है कि दिल्ली के अंदर कौन आएगा और कौन नहीं आएगा। हालांकि किसान संगठनों का कहना है कि वो 26 जनवरी को अपनी ट्रैक्टर रैली निकालेंगे ही। हालांकि सुरक्षा के लिहाज से आपको क्या लगता है, किसानों का ट्रैक्टर रैली करना उचित है या फिर नहीं? अपनी राय जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें।